हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मुंबई का स्ट्रीट फ़ूड बड़ा पाव, जो हम कुकर में बनाएँगे। तो इसके लिए हमने एक कटोरी गाजर ली है, आधा कटोरी फूल गोभी ली है और आधा कटोरी मटर ली है और एक शिमला मिर्च ली है। इन सारी सब्जियों को हमने धो लिया था और इनको अच्छे से कट कर लिया है और एक मीडियम साइज़ का आलू ले लिया है, जिसे हमने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और आधा चम्मच नमक लेंगे। एक गिलास पानी डालकर कुकर की लिड लगा देंगे और दो सीटी ले लेंगे और दो सीटी आने के बाद गैस को बंद कर देंगे। तो चलिए हम अपना मसाला बना लेते हैं। तो हमने गैस पर रखी है एक कढ़ाई, उसमें हमने एक चम्मच ऑयल डाला है और दो चम्मच बटर डाला है और यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप कर लिया है और वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर लेंगे डेढ़ चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे और उसको भी हम अच्छे से एक मिनट तक भून लेंगे। और यहाँ पर हम डालेंगे एक बारीक चॉप किया हुआ टमाटर, इसको भी हम इसके साथ भूनेंगे। और यहाँ पर हम लेंगे दो हरी मिर्च को हमने बारीक कट कर लिया था, वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे। और इसको भी अच्छे से हम चलाते हुए भून लेंगे साथ में। और यहाँ पर हमने एक टमाटर की प्यूरी बना ली थी, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी हम साथ में अच्छे से भून लेंगे। अब यहाँ पर हमने एक शिमला मिर्च ली जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी साथ में हम अच्छे से भूनेंगे। और यहाँ पर ले रहे हैं हम आधा चम्मच नमक। नमक हमने पहले भी डाला था, आप स्वाद अनुसार नमक डालें। और यहाँ पर आधा चम्मच हम मिर्च पाउडर लेंगे और आधा चम्मच हम हल्दी पाउडर लेंगे। इसको सभी को हम मसालों को अच्छे से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे पाव भाजी मसाला। तो यहाँ पर हम डेढ़ चम्मच पाव भाजी मसाला डाल रहे हैं। पाव भाजी मसाला डालने के बाद आपको किसी भी मसाले के डालने की ज़रूरत नहीं है।
और इसको डालने के बाद अच्छे से हम इसको भूनने के लिए रख देंगे। गैस हमारी मीडियम ही रहेगी। तो चलिए अब कुकर की लिड को हम खोल लेते हैं। कुकर और सब्ज़ियाँ हमारी गल चुकी हैं तो मैशर की मदद से हम इसको मैश कर लेंगे। सब्ज़ियाँ हमारी बहुत ही अच्छे से गल गई हैं। इसको मैश कर लिया है हमने अच्छे से। और वहाँ पर हमारा मसाला भी भुन गया है तो मैश की हुई सब्जियों को अब हम मसाले में ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हम डालेंगे एक से डेढ़ गिलास पानी। अब हमें थोड़ी सी ग्रेवी बनाना है और ग्रेवी भी हमें थिक बनाना है। तो यहाँ पर आपको पतली ग्रेवी नहीं तैयार करनी है क्योंकि इसमें बस पाँच से छः सात मिनट तक पकने के बाद में यह आपकी भाजी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने पानी बहुत नहीं डाला है और यहाँ पर अब बारी आती है नींबू की। तो यहाँ पर हम एक नींबू को अच्छे से निचोड़ देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हम दो मक्खन के क्यूब्स डाल देंगे और यहाँ पर डालेंगे हम अपना कटा हुआ हरा धनिया और इसको अच्छे से पकने देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से पक रहा है। और यहाँ पर हम अपनी गैस को बंद कर लेंगे और ये हमारी जो है भाजी बनकर तैयार हो गई। अब भाजी हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो चलिए पाव को हम बना लेते हैं। तो पाव को हमें मक्खन से करना है। तो यहाँ पर हमने ये दो पाव लिए हैं, इसको हमने बीच से कट किया है और हमने गैस पर रख लिया है एक तवा और उस पर हम मक्खन को थोड़ा सा डालेंगे, थोड़ा सा लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी अपनी सब्ज़ी को डालेंगे और इसको अच्छे से फैला लेंगे और इस पर हम अपने पाव को रख लेंगे और दोनों साइड से हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। लीजिए हमारी पाव भाजी बनकर तैयार है फटाफट। चलिए इसे डिश आउट भी कर लेते हैं। और यहाँ पर हमारी पाव भाजी बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार हो गई। खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार और फटाफट बन जाती है पाव भाजी। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमको कमेंट में ज़रूर बताएँ कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।